Hello everyone, कैसे है आप लोग? देखिए, चाइना टू डबल स्पेस स्टेशन साइज फ्लोट अन अल्टरनेटिव टू इसस देखते हैं क्या है चाइना प्लान्स टू एट्स स्पेस स्टेशन टू 6 मॉडूल स्टू 3 इंकमिंग यूर्स तो अभी 3 है, उससे 6 करना चाह रहा है ओफरिंग अश्टरोनॉट्स फॉर्म अदर नेशन एन अल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म फॉर नियर अर्थ मिशन एज दी नासा लेड इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इसस नियर्स दे एंड उफ इस लाइफस्पैन तो जैसे इसस का लाइफस्पैन अब एंड के तरफ आ गया है तो चाइना उसका अल्टरनेटिव प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पे वो है अल्टरनेटिव और इसस का फॉल फाम है आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन यह है कि इसका नासा का है तो यह चीज इन्हों ने अजरबाइजान में बता दिये अब देखिए अब देखिए अब देखिए जो पिछली बार अनॉंस हुआ तो उससे 10 साल से ज्यादा इसका लाइटाइम है, मतलब ये जो 15 यार है China's self-built space station also known as Tiangong or celestial palace in Chinese has been fully operational since late 2022 hosting a maximum number of 3 astronauts at an orbital altitude of up to 450 km at 180 metric ton after its expansion to 6 module Tiangong is still just 40% of its mass of the ISS which can hold a crew of 7 astronauts but the ISS in orbit for more than 2 decades is expected to be decommissioned after 2030 about the same time China has said it expects become a major space power China's state media said last year as Tiangong became fully operational that China would be no slouch as the ISS headed towards retirement adding that several countries had asked to send the astronauts to the China station but in a blow to China's aspiration for space diplomacy the European Space Agency said this year it did not have the budget or political green light to participate in Tiangong अब यहापे देखते हैं मैं आपको एक बार पूरा इशू समझा देता हूँ फिर देखते हैं इग्जाम पॉइंट आफ यू से हमारे लिए इंपोर्टेंट क्यों हो जाता है कि सबसे पहले आप देखिए इंटरनेशनल स्पेस्टेशन यह आपका नासा का है ठीक है यह अभी 2030 तक इसको रहना है वहाँ पर ओके और ट्यांग गॉंग यह आपका चाइना का है नाम से हम समझ जा रहे हैं यह आपका चाइना का है ठीक है यह आप देखिए 40% आफ इसका जो है चाइना क्या कर रहा है अपने स्पेस्टेशन का साइज डबल कर रहा है यह थ्री आप देखिए यहां पर था थ्री मोडियूल से सिक्स मॉड्यूल कर रहा है ठीक है थ्री मॉड्यूल से सिक्स मॉड्यूल अपना यह साइज कर रहा है एंड हम देखे यह चाइना अकेडमी ने बताया स्पेस टेकनोलोजी ने 74th International Astronautical Congress कहाँ पर बाकु बाकु हमारे लिए इंपोर्टेंट हो जाता है अजरवाई जान हमारे लिए इंपोर्टेंट हो जाता है आप यहां पर चाइना ने इसके अनॉंस्मेंट कर दिये ओके तीयंग गॉंग शलिस्टियल पहले से चाइनीज भी इसका नाम है ठीक है और यह आपका decommission होगा कब 2030 में और इसी टाइम चाइना बोला है कि हम सुपर पावर स्पेस सुपर पावर बन जाएंगे ऐसा चाइना का claim है अभी देखिए उसने हर जगह से अपने astronauts मंगवाये थे यहाँ पर यूरोप ने मना कर दिया यूरोप यूनियन ने तो मना कर दिया कि हम नहीं भेज रहें यूरोप स्पेस एजनसी एसे ने तो मना कर दिया किसको चाइना को कि हम नहीं भेजेंगे अपने astronauts कि तुम कुछ प्रैक्टिस कर पाओ या मतलब उनको training देपाओ उनको नहीं करना है तो सिंपल से बात यहाँ प हम स्पेस में भी एक बहुत बड़े power है क्योंकि चाइना के पास अभी क्या है बजट बहुत ज्यादा है यूवान उनका अपना चलता है तो वह उनके पास है पैसा खर्च करने के लिए तो हमारे लिए वस जानना यह ISS क्या है नासा का है टियंग गॉंग किसका है चाइना क है त्री मोडियूल से सिक्स मोडियूल में इसको एकस्पेंड कर रहे है यह डी कमिशन आपके 2030 में होगा इसका अभी फॉर्टी परसेंट है अभी थ्री एस्ट्रोनाट है बाद में इसमें सेवें एस्ट्रोनाट आ जाएंगे अजर्बाइजान बाकू यह अम लोग को इस्ट्रोनाट मंगवाए थे तो बस इतना ही था हमारे लिए इस आर्टिकल में जानना थैंक यू और प्लीज वरखाट टो अचीव औल यूर ड्रीम्स